हेलो दोस्तों, welcome back to the channel Autotechinfo. मैं हूं आदित्य एंड दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं honda activa 110। अब आप लोग ये कहोगे मैंने activa के तो काफ़ी सारे रिव्यूज़ देख रखे हैं, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं इस वीडियो में आपको इसका रिव्यू तो दूंगा ही, साथ ही साथ यहाँ पर मैं आपको कुछ ऐसे रीजंस बताऊंगा जिससे आपको ये पता चलेगा कि आपको 110 सीसी की कैटेगरी में activa को क्यों परचेस करना चाहिए, क्योंकि कुछ लोगों के मन में काफ़ी सारे डाउट रहते हैं activa को भी लेकर। बाकी आपके इस वीडियो में सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे activa से रिलेटेड। एंड अगर आप कोई स्कूटर लेने जा रहे हो 110 सीसी में, तब तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा स्पेशल रहने ही वाला है। तो आप लोग इस वीडियो में बने रहें। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए बिना देरी करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ कलर वगैरह कैसा मिल जाता है। यहाँ पर अपने पास खड़ा हुआ है इसका रेड रिबल मेटेलिक कलर, जो कि देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। एंड यहाँ पर आपको चीज़ें क्या मिल जाती हैं वो भी दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर सबसे पहले आप प्रोफाइल देख लिए। एंड अब मैं आपको दिखाता हूँ इसकी चाबी की। यहाँ पर आपको कैसी कीज़ मिल जाएंगी, कुछ ऐसे आपको कीज़ मिलेंगी नॉर्मल, इनमें आपको कोई वेब कीज़ वगैरह नहीं मिलने वाली है। यहाँ पर आपको सिंपल सी होंडा की बैजिंग मिल जाएगी चाबी के ऊपर में, एंड नॉर्मल सी कीज़ यहाँ पर आपको देखने को मिलती हैं। अब इस स्कूटर को मतलब बाय करने का जो सबसे बड़ा रीज़न है वो बन जाता है कि आफ्टर रीसेलिंग, जब मतलब कोई भी स्कूटर आप लेते हो, कोई भी चीज़ अगर आप बाय करते हो बाइक वगैरह, तो जब आप उनको सेल करने जाते हो तो कोई कोई प्रोडक्ट ऐसा होता है कि मतलब वहाँ पर आपको रीसेल वैल्यू काफ़ी अच्छी नहीं मिलती है। बट activa अगर आप लंबे समय तक रखते हो कि रिलायबल इंजन यहाँ पर मिलता है, अगर आप पाँच साल दस साल बाद भी इसको बेचने जाओगे ना तो भी आपको अच्छी कीमत इसकी मिल जाएगी आफ्टर रीसेलिंग। तो ये चीज़ भी यहाँ पर आपको सबसे बड़ा रीज़न यही बन जाता है इसको बाय करने का। एंड बाकी फ्रंट से अगर आप देखो तो चीज़ें काफ़ी अच्छी मिल रही हैं। हेलोजन हेडलैम्प है, हेलोजन बेस्ड टर्न इंडिकेटर मिलते हैं, फ्रंट में थोड़ा सा क्रोम का वर्क मिल जाता है। एंड अपने पास इसका बेस मॉडल लगा हुआ है, तो यहाँ पर आपको ड्रम ब्रेक ही देखने को मिलती है। फ्रंट में यहाँ पर आपको स्टील व्हील्स मिलते हैं, नाइन्टी बाई नाइन्टी सेक्शन का टायर मिलता है, बारह इंचेस के स्टील व्हील मिलेंगे। एंड सस्पेंशन फ्रंट में यहाँ पर आपको टेलीस्कोपिक के मिल जाते हैं, कंबाइंड ब्रेकिंग सिस्टम यहाँ पर मिलता है आपको, जो कि काफ़ी अच्छा है सेफ्टी को देखते हुए। बाकी यहाँ पर आपको जो मडगार्ड वगैरह इसका है वो आपको मेटल बॉडी के अंदर मिलता है। लगभग चीज़ें यहाँ पर आपको मेटल बॉडी की ही देखने को मिलती हैं, तो ये चीज़ भी काफ़ी सही बन जाती है। बाकी साइड से मैं अगर आपको दिखा दूं तो यहाँ पर activa की मतलब आपको बैजिंग मिल जाती है थ्री डी में। अब दूसरे रीजन के बारे में बात करें तो activa मतलब अगर आप लेते हो तो एक तरीके से आप इसको फैमिली पर्पज से भी ले सकते हो बड़े आराम से। अगर आपको डेली कॉलेज जाना है तब भी आप इसको देख सकते हो बड़े आराम से। एंड मतलब डेली कम्यूट के लिए भी स्कूटर काफ़ी ज़्यादा सही रहता है। तो दूसरा ये रीजन इसका बन जाता है कि मतलब आप कहीं भी इसको मतलब सिटी में भी बड़े आराम से चला सकते हो, तो ये चीज़ बन जाएगी। बाकी हाईवे पे भी आप ले जा सकते हो, कोई ऐसी आपको दिक्कत वगैरह यहाँ पर नहीं होती है। अब यहाँ पर ये बेस मॉडल तो किक भी आपको मिल जाती है, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। एंड रियर में अगर आप देखो तो आपको स्विंग आर्म वाले सस्पेंशन देखने को मिलते हैं। फुटपैक्स काफ़ी अच्छे एंड काफ़ी मजबूत क्वालिटी के हैं। टैंक वगैरह का जो ये पैनल है ये आपको मेटल बॉडी के अंदर मिलता है। एंड activa की यहाँ पर आपको थ्री डी में क्रोम के साथ में फिनिशिंग वगैरह मिल जाती है। अब रियर से अगर आप देखो तो टेल लैम्प के पास यहाँ पर आपको ई ट्वेंटी का बैज मिल जाता है। ई ट्वेंटी कंपेटेबल ये स्कूटर रहने वाला है। ग्रैब रेल आपको सिल्वर फिनिश में मिलती है। एंड हेलोजन बेस्ड यहाँ पर आपको टेल लैम्प भी देखने को मिलता है, रिफ्लेक्टर मिल जाएगा एंड यहाँ पर मडगार्ड जो है काफ़ी वाइड आपको मिलता है। तो मतलब ये चीज़ें आपको मिल जाती हैं। अब यहाँ पर आपको जो है हेलोजन ब्रेक टर्न इंडिकेटर भी देखने को मिलते हैं एंड यहाँ पर भी आपको ड्रम ब्रेक ही मिलने वाली है। एग्जॉस्ट के ऊपर मफलर वगैरह आपको मिल जाता है प्रॉपर। एंड रियर में अगर आप चेकआउट करें तो आपको 90 बाय 100 सेक्शन का टायर मिलेगा 10 इंचेस के स्टील व्हील्स के साथ में। अब यहाँ पर अगर देखो तो यहाँ पर फुटबोर्ड एरिया का जो स्पेस है सेगमेंट में काफ़ी अच्छा यहाँ पर आपको सिर्फ मिलता है, जो कि आप देख सकते हो अच्छा खासा लगेज यहाँ पर आप रख सकते हो, कोई दिक्कत आपको नहीं होने वाली है। एंड यहाँ पर आपको मिल जाता है कैरी हुक टांगने के लिए। बाकी मीटर कंसोल आप देखो तो सिंपल सा मीटर कंसोल यहाँ पर मिलता है, कुछ मतलब इतना ज़्यादा डिजिटल वगैरह पर यहाँ पर ध्यान देते हो, क्योंकि जो चीज़ें ये लोग देंगे वो सही आपको मिलने वाली है, यानी कि रिलायबल मिल जाती है। बाकी दिक्कतें क्या होती है, कभी-कभी इसके स्विचेस वगैरह में आपको दिक्कतें मिलती हैं लंबे समय तक जब आप यूज़ करते हो तो उसको आप चेंज करा सकते हो, इतना ज़्यादा कोई खर्च नहीं आता है स्विच वगैरह में, क्योंकि ये शेल्फ वगैरह वाली स्विच जो है ये कभी-कभी दिक्कत दे जाती हैं आगे चल के जब आप इसको लंबा यूज़ कर लेते हो। बाकी यहाँ पर आपको जो मतलब रीडिंग जितनी भी मिलती हैं वो देखने को मिलेंगी। इसके मीटर कंसोल में टर्न इंडिकेटर की और हेडलैम्प वगैरह की वो चीज़ मिल जाएगी। बाकी फ्यूल गेज का आपको मीटर कंसोल मिलेगा एंड आपको स्पीडोमीटर ओडोमीटर की रीडिंग मिल जाती है। सिंपल सा मीटर है, ज़्यादा कुछ यहाँ पर फीचर्स नहीं दे रखे हैं, बट जितने दे रखे हैं वो काफ़ी सही यहाँ पर मिल जाते हैं। अब यहाँ पर मैं अगर आपको दिखाऊं तो यहाँ से आप मतलब इसको अपनी सीट को एंड फ्यूल गेज के ऑप्शन को ओपन कर पाओगे। एंड जो फूड मतलब यहाँ पर जो फ्यूल गेज वाला ऑप्शन है यहाँ पर अगर आप देखो उसके ओपन करने का भी तरीका वहीं आगे से ही आप बैठे बैठे ओपन कर सकते हो। एंड 5.3 लीटर का यहाँ पर आपको फ्यूल टैंक कैपेसिटी इस स्कूटर के अंदर में मिलती है। सीट की लेंथ एंड वेट दोनों ही काफ़ी अच्छी है, मतलब राइडर एंड पिलियन बड़े आराम से राइड कर सकते हैं इसमें। एंड जो मतलब इसका स्पॉन्ज है ना, इसके अंदर का कुशन वो भी काफ़ी अच्छा आपको मिलता है। इंजन के बारे में बता दूं तो यहाँ पर आपको 109.51 सीसी का एक air cooled 4 stroke SI engine मिलता है, जो कि टेन पॉइंट जो कि 7.84 पीएस का आपको पावर देने वाला है 8.90 एनएम टॉर्क के साथ में। तो पावर फिगर इस स्कूटर का काफ़ी अच्छा मिल जाता है। एंड मैं आपको तीसरे रीजन के बारे में बता दूं तो यहाँ पर जब आप activa को राइड करते हो ना, तब जो आपको मतलब एक स्मूथनेस जो है वो आपको मिलती है, यानी कि जो मतलब इसका इंजन की स्मूथनेस है वो आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है अपने सेगमेंट में देखते हुए। मतलब जब इसको आप आराम से भगाते हो या कुछ भी बड़े आराम से आप चलाते हो तो आपको जो वाइब्रेशंस हैं वो बिल्कुल भी नहीं मिलती हैं, तो तब आपको चलाने में और ज़्यादा मज़ा आएगा। एंड यहाँ पर आपको कंफर्टेबल राइड देखने को मिलती है, ये चीज़ है। एंड मैं चौथे रीज़न के बारे में बताऊँ अगर आपको, तो अगर मतलब आप अपने घर में एक तरीके से अगर आपके घर में लेडीज़ को भी राइड करना है, स्कूटर को चलाना है, अगर आपके मतलब फादर वगैरह को भी इसको चलाना है और आपको भी चलाना है, तो बड़े आराम से आप चला सकते हो। तो हर कोई स्कूटर को राइड कर सकता है। अगर आपकी हाइट थोड़ी बहुत कम भी है तो भी आप बड़े आराम से स्कूटर को राइड कर सकते हो। तो ये भी चीज़ बन जाती है, एक तरीके से सभी लोग इसको राइड कर सकते हैं, तो ये चीज़ है। बाकी अगर आप देखो तो 162 mm का काफ़ी शानदार सा ग्राउंड क्लियरेंस भी यहाँ पर आपको मिल जाता है। एंड आप पांचवें रीजन के बारे में बात कर लें तो यहाँ पर आपको जो माइलेज है वो काफ़ी अच्छा मिलता है। अब कुछ लोग कहेंगे कि activa का माइलेज काफ़ी ख़राब है एंड कुछ लोग कहेंगे कि activa का माइलेज काफ़ी अच्छा है। वो तो एक तरीके से एक मिथ बना हुआ है कि यहाँ पर कुछ लोगों को माइलेज इसमें अच्छा लगता है, कुछ लोगों को माइलेज ख़राब लगता है। लेकिन अगर मैं आपको एक्चुअल बात बताऊँ कि यहाँ पर अगर आप इसको मतलब एक इकोनॉमिक कंडीशन होती है activa के अंदर में, यानी कि लगभग आपको 30 से 50 के बीच में अगर आप राइड करोगे, यानी कि सिटी कंडीशन में, तब ये आपको बड़े आराम से जो है 50 का माइलेज देने वाला है। बाकी 45 टू 50 के एमपीएल तक का माइलेज ये आराम से दे देता है। तो ये चीज़ आप देख सकते हो। बाकी आपकी राइडिंग ऊपर डिपेंड करता है कि किस तरीके से आप स्कूटर को राइड कर रहे हो एंड कैसे आप चला रहे हो, तो वो चीज़ भी थोड़ा बहुत देखना पड़ता है। तो ये चीज़ आप देख सकते हो। बाकी ये चीज़ें आपको मिल जाएंगी। और activa के मतलब ये अपने पास बेस मॉडल लगा हुआ है, तो यहाँ पर जो इसकी प्राइसिंग वो बता दूँ मैं अगर आपको, इसकी आपको जो ऑन रोड कॉस्ट है वो देखने को मिल जाती है नाइन्टी टू थाउजेंड रुपीज़ की Kanpur के अंदर में, यानी कि ये स्कूटर आपको बानवे हज़ार रुपये में देखने को मिल जाएगा base model Kanpur के अंदर में। तो दोस्तों अगर आपको 110 सीसी के अंदर में कोई एक ऐसा स्कूटर चाहिए जो कि रिलायबल हो, आफ्टर मतलब रीसेलिंग आपको कॉस्ट अच्छी मिल जाए एंड मतलब माइलेज वगैरह भी ठीक ठाक आपको मिल जाए, तो यहाँ पर आपको मेंटेनेंस जो कॉस्ट है वो भी कम देखने को मिलता है। तो वो चीज़ें अगर आपको चाहिए तो आप इसको बड़े आराम से परचेस कर सकते हो। एंड अगर आपको कुछ ज़्यादा ही फीचर्स अगर चाहिए कि मीटर डिजिटल वगैरह चाहिए और मतलब डी वगैरह चाहिए तो फिर आप अदर स्कूटर को भी चेकआउट कर सकते हो, जैसे कि जुपिटर वगैरह आते हैं वहाँ पर भी आप उसको देख सकते हो। लेकिन अगर आपको एक reliable and daily purpose scooter चाहिए जिसमें आपको मतलब मेंटेनेंस कॉस्ट कम आए तो आप इसकी तरफ बिल्कुल जा सकते हो। तो दोस्तों ये कुछ आपको मिल जाती है इसमें चीज़ें। अब मैं आपको शोरूम के बारे में बता दूं तो ये अपना है एक्सिस होंडा। अगर आपको होंडा की लाइट में किसी भी स्कूटर या फिर बाइक को परचेस करना है तो आप यहाँ पर विजिट कर सकते हो। इसका जो Address है वो आपको हमारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसी के साथ में दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा। चैनल पे आप अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए THANKS FOR WATCHING.